ऑलराइट फ्रेंड्स, तो लास्ट वीडियो तक हमने देख लिया था अपना पहला फ्लटर का प्रोजेक्ट कैसे हमने सेटअप किया था, और मैंने आपको सारी फाइल्स के बारे में भी बताया था। एंड्रॉयड है, यहाँ पे आईओएस है, लिब है और pubspec.yaml, ये हमारी सब काम की फाइल्स हैं, इसके बारे में मैंने आपको बताया था। आज हम करेंगे कोडिंग फ्रॉम Scratch, सब कुछ स्टार्टिंग से लिखने वाले हैं। और मैंने आपको एक बात बताई थी, अगर आपको याद हो तो, मैंने आपको आपकी बात ये बताई थी कि लिब फोल्डर के अंदर मेन डॉट डार्ट होती है, ओके, और मेन डॉट डार्ट के अंदर ही हम सारा कोड लिखते हैं और इसी कोड को हम लोग फिर यूज में ले लेते हैं अपने एंड्रॉयड में या आईओएस में। तो इसी को हमको समझना है कि चीजें क्या लिखी है, तो आपको क्या करना है, ये करके ये कर देना, सब कुछ हटा देना है। आप बोलोगे ये क्या कर दिया भाई, सब हटा दिया, आपको में कुछ आएगा ही नहीं समझ में, ठीक है। समझेंगे एकदम स्टार्टिंग से समझेंगे चीजों को, है ना। और यहाँ कोड लिखेंगे और उसका आंसर कहाँ दिखेगा, यहाँ पे दिखेगा। तो बाय डिफॉल्ट जो लिखा हुआ था उसका आउटपुट तो ये था, आपको पता ही है, बट अब हम खुद का लिखेंगे। तो डार्ट में क्या होता है, डार्ट में सब कुछ स्टार्ट होता है मेन से। तो सी प्लस प्लस से जो आ रहा होगा तो उनको पता होगा वॉइड मेन नाम का एक फंक्शन होता है और यहाँ से चीजें स्टार्ट होती है हमारी, ठीक है। तो वॉइड मेन मतलब कि entry point of your project, ठीक है, एंट्री पॉइंट आपकी होने वाली है यहाँ से प्रोजेक्ट में, ठीक है। यहाँ तक आ गया समझ में, ओके। अब इसमें क्या होता है बेसिकली, कुछ टर्म्स मैं आपको बता दूं। एक टर्म बहुत ज्यादा आएगी, बहुत ही ज्यादा आएगी, जिसको बोलते हैं विजिट, ठीक है, विजिट। अभी विजिट क्या होता है, तो फ्लटर में मैं यहाँ पे ले चलूँ विजिट्स इन फ्लटर। तो फ्लटर में everything is a widget, everything is a widget. तो आप एक ऐप खोलिए, आप किसी ऐप को इमेजिन करिए एक बार, ठीक है। अब आप जब भी नॉर्मली फोन चलाइएगा तो आप सोचिएगा विजिट क्या क्या है इसमें, ठीक है, अपने ऐप में। तो हर चीज ना इस ऐप में विजिट है। जो, जो टेक्स्ट लिखा हुआ दिख रहा है ये विजिट है, जो ब्लू कलर दिख रहा है ये एक विजिट है, ये एक टेक्स्ट दिख रहा है ये एक विजिट है। इनफैक्ट ये पूरा एक कंटेनर के अंदर रैप हो रखा है, ये एक विजिट है, ठीक है। तो विजिट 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 हर चीज एक विजिट है। इसको खोल के देखोगे अगर तो ये जो तीन, ये जो ड्रॉर दिख रहा है, ड्रॉर बोलते हैं इसको, तो ये ड्रॉर विजिट है। ये ऐप बार एक विजिट है, जो ऐप बार टेक्स्ट है ये विजिट है, और ये जो सर्च ऑप्शन है ये भी एक विजिट है, ठीक है। तो everything in Flutter is a widget, हर एक चीज जो आप सोच सके वो एक विजिट है, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पे एक दिख रहा है मुझको ऐप बार है, कॉलम, रोज, बहुत सारी चीजें, एरिया है, टेक्स्ट एरिया और टेक्स्ट है, यहाँ पे सारी चीजें विजिट्स है। इतना आपको समझ में आना, आना चाहिए। तो अब बेसिकली कंटेनर है, कंटेनर के अंदर कुछ रोज होंगी, रोज के अंदर कुछ कॉलम्स होंगी, कॉलम के अंदर कुछ आइकन होगा, कंटेनर होगा, आइकन होगा, कंटेनर, ऐसा कुछ होगा मतलब, ठीक है। मोटा मोटी तौर पे आई होप समझ में आ रहा होगा क्या है ये, है ना। तो बाकी कुछ फ्लटर के डॉक्यूमेंटेशन सब कुछ यहाँ पे अवेलेबल है, आप देख सकते हो कि विजिट क्या है, क्यों है, कैसे है, है ना। तो यहाँ पे इनके डॉक्यूमेंटेशन पे जाइए और आपको सब कुछ यहाँ पे मिल जाएगा कि विजिट कैटलॉग, क्या क्या विजिट्स अवेलेबल है यहाँ पे।
ठीक है, तो हमको विजेट्स के बारे में बात करनी है, हमको एक एक विजेट खुद बनाना है, ठीक है। ये बात आपको याद रखनी है कि एक एक विजेट जो होगा वो हमारे कंट्रोल में है, एक एक पिक्सल हम कंट्रोल करेंगे। तो तीन जो लाइनें दिख रही हैं ये भी हम बनाएंगे, और ये जो दिख रहा है ये भी हम बनाएंगे, ये लिखेंगे भी हम, ये ब्लू कलर भी हम करेंगे, ऐप बार भी हम बनाएंगे, सब हम बनाएंगे, ठीक है। तो इस ऐप का एक एंट्री पॉइंट तो होना चाहिए, एंट्री पॉइंट विजेट है ना, रूट विजेट जिसको बोलते हैं। तो विजेट को मैं बनाऊंगा, उसका नाम रखूंगा माई ऐप, ठीक है। बहुत ही कॉमन है ये, माई ऐप लोग ही नाम रखते हैं। और विजेट हम बनाते हैं यूजिंग क्लास, तो मैं बनाऊंगा क्लास, तो बोलूंगा माई ऐप, ठीक है। माई ऐप नाम की एक क्लास बना दी मैंने, चलो बहुत ही बढ़िया, ये मेरी बन गई, ठीक है, हाँ बहुत बढ़िया बन गई। अब ये जो माई ऐप नाम की मेरी जो क्लास बनी क्या है, ये एक तरह का विजेट मैं बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब विजेट में क्या है, इसी में मैं अपने पूरे के पूरे ऐप को रैप अप कर दूंगा, ठीक है। पूरा ऐप मतलब पूरा जो मेरे स्क्रीन है, जैसे पूरी स्क्रीन मान लो ये किसी के अंदर समाई हुई है, तो वो खुद को ही माई, माई ऐप बोल रहा हूँ, ठीक है, माई ऐप ही बोल रहा हूँ मैं उसको। अच्छा, अब ये माई ऐप क्या करता है, क्योंकि ये हम कस्टम बना रहे हैं तो हमको कुछ कुछ कोड फ्लटर से लेना पड़ता है, फ्लटर वाले जो हमको प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो अभी के लिए आप इतना समझे कि ये इनहेरिटेंस का कॉन्सेप्ट यूज करेगी। वो बोलेगी ये तो आप बना रहे हो बिल्कुल ठीक है, अच्छी बात है यार, आप अपना खुद का बजट बना रहे हो, बहुत ही बढ़िया, बट आप इसको बना नहीं सकते भाई, आपको कुछ कुछ फीचर्स दूसरी क्लास से लेने पड़ेंगे और वो क्लास जो है फ्लटर बना, बना के देती है, ठीक है। तो हम बोलेंगे ये ऐप है, ये एक्सटेंड करती है स्टेटलेस विजिट को, ठीक है। अब स्टेटलेस विजिट को इंपोर्ट करना पड़ेगा, तो स्टेटलेस विजिट एक फाइल में हमको मिलती है, जिस फाइल का नाम है मटेरियल, ठीक है। तो इंपोर्ट करेंगे, क्या करेंगे, पैकेजेस के अंदर, पैकेजेस के अंदर फ्लटर, इनके अंदर भी क्या है, सॉरी फ्लटर, इनके अंदर भी क्या है, मटेरियल डॉट डार्ट नाम की फाइल है, हाँ है। तो हमने इंपोर्ट कर ली इस फाइल को। अब ये फाइल क्या है, इस फाइल पे राइट क्लिक करूंगा ना मैं अगर, तो मैं देख सकता हूँ यहाँ पे क्या है। ये देखो इतना सारा यहाँ पे कोड वोड कुछ तो कुछ तो है ना, कुछ कुछ तो है। तो ये लोग कई सारी चीजें प्रोवाइड कर रहे हैं हमको, और, अ, बेसिकली मटेरियल डिजाइन का कुछ कोड, कोड ये लोग प्रोवाइड कर रहे हैं हमको, ठीक है। मटेरियल डिजाइन किसी को नहीं पता तो मैं बता दूं, ठीक है, मैं बता के दूं आपको, दिखा देता हूँ। मटेरियल डिजाइन बेसिकली गूगल वालों का जो बाय डिफॉल्ट डिजाइन होता है ना, वो मटेरियल डिजाइन है जो उनको बाय डिफॉल्ट वाला आपने देखा होगा वो लोग कैसे कैसे यूज करते हैं। गूगल्स के जितने भी ऐप होंगे उनका एक कॉमन डिजाइन होगा, that is called material design. तो वही ये लोग प्रोवाइड करते हैं, और यही इसी में कई सारी क्लासेस उन्होंने लिख के रखी हुई है।
तो मैं क्या बता रहा था, मैं आपको सब हटाता हूँ फिर से, मैं आपको बताता हूँ। स्टार्टिंग पॉइंट वाइड मेन, ठीक है। उसके बाद मैं बताता हूँ कि क्लास अपना खुद का विजेट बना लो, एंट्री पॉइंट, ठीक है। बट आप ये बना नहीं पाओगे क्योंकि आपको कुछ कुछ फीचर्स चाहिए होंगे, जो कहाँ से लोगे आप, जो लोगे आप मटेरियल डार्ट की फाइल से। तो ऊपर जाएंगे, इंपोर्ट मार देंगे। अब पैकेजेस के अंदर फ्लटर के अंदर material dot dart, material dot dart file आ गया, ठीक है। अब हमने जो खुद का विजेट एंट्री पॉइंट बनाया, ये एक्सटेंड क्या करता है, स्टेट लेस विजेट, ठीक है, स्टेट लेस विजेट। अब ये होता क्या है मैं आपको बताऊंगा आगे, बट ऐसा कर दिया हमने। तो हमने बोला इस वाली क्लास से कुछ फीचर्स ले लो और मेरी वाली क्लास में ऐड कर लो, ठीक है। इस वाली क्लास से कुछ फीचर्स ले लो, मेरी वाली क्लास में कुछ ऐड कर दो, बहुत बढ़िया। अच्छा, अब इस वाली में ऐसा क्या फीचर है जो मेरे को जरूरत पड़ गई, ठीक है। बेसिक बेसिक, अ, सेटअप करना पड़ता है हमको अपने ऐप के लिए, वो बेसिक सेटअप इन्होंने करके दिया हुआ है, आप इतना समझे, ठीक है। बहुत डीप डाइव नहीं करना हमको इस चीज में, बस बेसिक बेसिक से जान लेना है कि हम खुद का जो बना रहे हैं विजेट, वो दूसरी एक क्लास है दूसरा, वहां से कुछ चीजें इनहेरिट कर रहा है। और क्यों कर रहा है, ताकि बेसिक सेटअप हो जाए ऐप का। अभी एक एरर दे रहा है, ध्यान से देखो, वो कह रहा है भाई एक बिल्ड मेथड है, ये मिसिंग है यहाँ पे, मिसिंग। तो आप बाय डिफॉल्ट ये लोग क्या कहते हैं कि जब भी आप स्टेटलेस विजेट बनाओगे, जब भी आप स्टेटलेस विजेट को आप कॉल करोगे तो आपको बिल्ड नाम का फंक्शन है उसको कॉल करना पड़ेगा, उसको क्रिएट करना पड़ेगा, ठीक है। क्रिएट तो मैंने कर दिया, फंक्शन को कॉल कौन करेगा, फ्लटर करेगा, ठीक है। तो स्टेटलेस विजेट वाले बोलते हैं भाई सब कुछ ठीक है, बट इसमें ना बिल्ड नाम का फंक्शन आप बना दो, ठीक है। बना दिया मैंने, अभी भी एरर दे रहे हैं, ये कह रहा है कि भाई, अ, एरर क्या दे रहा है, ये एरर, ये एरर कुछ कुछ तो दे रहा है, ये तो उसके बारे में बता रहा है, बिल्ड के बारे में। तो ये बिल्ड है, ये भी एक विजेट रिटर्न करता है, तो इसका टाइप, अ, विजेट लिख देते हैं हम लोग ऐसे, विजेट, ठीक है। ये एक विजेट रिटर्न करता है, ओके। और इसके बारे में लिखा हुआ, describe the part of user interface represent by this widget, और कई सारी। अब ये ना बिल्ड कॉन्टेक्स्ट नाम का एक इनपुट लेता है, तो मैं लिख देता हूँ बिल्ड कॉन्टेक्स्ट और कॉन्टेक्स्ट। अब आधे लोग सोच रहे होंगे यार इतना मुश्किल कोड मेरे को तो आ ही नहीं रहा है समझ में, क्या होगा मेरा, ठीक है। देखो यार चीज़ तो आपको सीखनी पड़ेंगी, है ना, ये कुछ कुछ चीज़ तो आपको मेमोराइज भी करनी पड़ेंगी। जैसे कि बिल्ड फंक्शन क्या होता है वो आपको लिखना ज़रूरी है, ठीक है। बिल्ड फंक्शन जो है ये तो लिखना ज़रूरी ही है, इस जब तक आप ये नहीं लिखोगे तब तक ये एरर देता रहेगा आपको, ठीक है। तो, अ, ये सारी इसकी बात हुई। अब ये सब जो तामझाम कर रहा हूँ ना मैं, ये कर रहा हूँ, ये कर रहा हूँ, फिर उसके बाद मैं क्या करूँगा, मैं सीधा रिटर्न करूंगा एक कंटेनर, सॉरी मैं रिटर्न करूंगा एक मटेरियल ऐप, मटेरियल ऐप, कुछ इस तरह से, ठीक है। तो ध्यान से देखो, अब ये आ, मैंने एक ऐप बनाया, माई ऐप नाम की क्लास बनाई, जो अपना खुद का विजेट है, जो स्टार्टिंग पॉइंट मेरे को बता रहा है और बेसिक सेटअप करके दे रहा है। बिल्ड फंक्शन जरूरी है बनाना, ठीक है। अब बिल्ड फंक्शन को कॉल कौन करेगा, फ्लटर कॉल करेगा अपने आप, ठीक है। उसके बाद क्या किया जा रहा है, कहा जा रहा है कि रिटर्न कर दो मटेरियल ऐप को। ये मटेरियल ऐप क्या है, मटेरियल ऐप मतलब कि बेसिक गूगल वाला जो स्टाइल वाला ऐप होता है ना, वो आप रिटर्न कर दो, ठीक है। गूगल की बेसिक स्टाइलिंग वाला चीज़ आप रिटर्न कर दो। और बेसिक बेसिक जो हैवी लिफ्टिंग के काम होते हैं इसमें, कई सारे काम होते हैं इसमें, वो करके देता है ये लोग, ठीक है। अब इतना हो गया, उसके बाद हम होम डिफाइन करेंगे। होम हम बोलेंगे, होम क्या है इसका मतलब कि जब ऐप खुलेगा तो स्टार्टिंग में क्या दिखेगा आपको, टेक्स्ट दिखेगा जिसका नाम होगा ऑसम डे, ऑसम डे ऐसे होगा, ठीक है, और ऐसे। तो इतना हमने कर लिया। एक बार इसको रन करने की कोशिश करते हैं, आइए। तो आर क्लिक कर देंगे, सिंपली आर, रिलोड पे क्लिक किया जैसे मैंने, और जैसे ही मैंने इस पे रिलोड पे क्लिक किया तो कह रहा है कि हो नहीं रहा, हॉट रिस्टार्ट करो, तो कैपिटल आर क्लिक करेंगे यहाँ पे, ठीक है, कैपिटल आर क्लिक करेंगे <clears throat> और ये रन नहीं होगा क्योंकि अभी भी इसमें कुछ दिक्कत है, मैं आपको बताऊंगा क्या। अभी भी रन नहीं होगा, वह एरर दिखाएगा, वो देख लेना आप खुद, वो एरर दिखाएगा। वो एरर इसलिए दिखाएगा क्योंकि मेन में हमको कुछ बताना भी तो पड़ेगा कि हमने कुछ चीज़ बनाई है, कुछ करो, तो हमको ना रन करना पड़ेगा इस ऐप को। तो हम बोलेंगे रन कर दो ऐप को, और ऐप में हम विजिट डाल देंगे माई ऐप, ठीक है, और ऐसा कुछ। हाँ, अब एक बार इसको रन करते हैं, कैपिटल आर क्लिक करेंगे, capital R is for hot restart, और ये हॉट रिस्टार्ट कर रहा है, इसको थोड़ा टाइम ले रहा है, और उसके बाद ये देखो हो गया फिर, ठीक है, और सम डे करके आ गया। आप बोलो क्या घटिया ऐप बनाया है ना, बट यही आपका क्या था, पहला ऐप आपका बन चुका है, ठीक है। यही था आपका जो पहला ऐप जो आपका बन चुका है, आपको इतना ध्यान रखना है। तो ये बात है इसकी। और उसी के साथ साथ मैं आपको ना एक चीज़ और दिखाता हूँ, यहाँ पे ना एट द रेट ओवर राइड आप लिखना इस्तेमाल करिए। ओवर राइड का मतलब क्या होता है, ओवर राइड का मतलब भाई जिसको आप एक्सटेंड कर रहे हो ना, इसको आप एक्सटेंड कर रहे हो, इसके अंदर भी बिल्ड हो सकता है, और मैं खुद भी बिल्ड बना रहा हूँ, तो मेरे वाले बिल्ड को वेटेज दे दीजिए, ठीक है। ऐसा ओवर राइड बोल रहा है। ओवर राइड मतलब इसके अंदर भी बिल्ड हो सकता है, मैं खुद भी बना रहा हूँ, तो एक काम करो यार, आप मेरे वाले को कंसिडर करो और मेरे वाले को आप देख लो, इसको ना भी लिखो तब भी चीज़ें काम चल जाती है, है ना। फ्लटर इतना एडवांस हो चुका है, बट मैं तो कहता हूँ कि यार इसको करके रखो, है ना, कोई दिक्कत थोड़ी है। अब फिर से बनाता हूँ मैं इसको जल्दी जल्दी। वॉइड मेन मतलब एंट्री पॉइंट है हमारा, एंट्री पॉइंट के बाद मैं एक क्लास बनाऊंगा, क्लास होगी मेरी कौन सी, माई ऐप। माई ऐप बन गई, सिंपली माई ऐप। और ये एक्सटेंड करी, कुछ बेसिक बेसिक हमको सेटअप करवाना पड़ेगा, इसलिए स्टेट लेस एलिमेंट नहीं, स्टेट लेस विजिट, ठीक है, स्टेटलेस विजिट ये क्या अपने आप ऑटो इंपोर्ट हो गया। हम बोलेंगे मटेरियल को इंपोर्ट कर लीजिए, ठीक है, ऐसे। और उसके साथ साथ हमको बिल्ड कॉल करनी पड़ेगा, तो बिल्ड, बिल्ड क्या लेता है, बिल्ड कॉन्टेक्स्ट लेता है, कॉन्टेक्स्ट। अभी कॉन्टेक्स्ट क्या होता है आगे समझेंगे, ठीक है। और एक बिल्ड रिटर्न, विजिट रिटर्न करता है, तो विजिट, विजिट कुछ इस तरह से। और ये रिटर्न क्या करेगा, simply material app, material app, material app में स्टार्टिंग पॉइंट क्या होने वाला है हमारा, होम। होम में टेक्स्ट, ठीक है। अब टेक्स्ट को बीच में लाना है एकदम सेंटर में, तो बोलूंगा होम में क्या होगा, सेंटर होगा, ठीक है, होम में होगा सेंटर, और सेंटर के अंदर भी क्या होगा, चाइल्ड होगा, ठीक है, जिसका नाम होगा टेक्स्ट। अब इसमें क्या लिख देंगे हम, हेलो फ्लटर, ठीक है, ऐसे करके लिख दिया मैंने, और ओवरराइड भी लगा देते हैं यहाँ पे, ठीक है, एट द रेट ओवरराइड। और रन करनी है चीज़ों को तो रन ऐप, माई ऐप, ऐसे, और यहाँ पे सेमीकोलन, ठीक है। रीस्टार्ट करेंगे, आ, आर दबा के, तो हेलो फ्लटर आ गया, ठीक है। तो इतना आपको समझ में आ गया होगा क्या क्या मैंने आपको बताया, सिंपल सिंपल सी बातें इसमें मैंने आपको बताई, ज़्यादा कुछ खास था नहीं इसमें, बट आपको ये समझनी पड़ेगी ये सारी चीज़ें, ठीक है। और एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, एक्सटेंशन में आपको एक्सटेंशन में इंस्टॉल कर लेना, जो मैं पहले बताना भूल गया था, ठीक है। ऑसम फ्लटर स्निपेट एक होता है, इसको इंस्टॉल कर लेना, ऑसम फ्लटर स्निपेट, ठीक है, ऑसम फ्लटर स्निपेट इंस्टॉल कर लेना। एक फ्लटर करके होगा, इसको भी इंस्टॉल कर लेना, और एक डार्ट करके होगा, डार्ट, उसको भी इंस्टॉल कर लेना, ठीक है। इतनी तीन चीज़ें इंस्टॉल कर लेना, वो एक्सटेंशन में आपके काम आएंगी। बाकी इस वीडियो के लिए हम रखते हैं इतना ही, हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।